ट्वाइस विल्कम बैक टूमार चैनल। तो कैसे हैं आप सब ? आज भूमारे गाट सानें जाहरी हूं काकी बनारा-धाजार कि अऩले और भचासे पता है कडारी रेसिपी है और आप जरूर बनाईएगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी आलू और धन्या नेक्स इंग्रेटिंट जो है हमारा धन्या है यही दो हमारे में इंग्रीडेंट है उसके बार हमें जो चाहिए हो अध्रफ हरी मिर्च तो निम्भू हटडा के लिए हमें हमें चैज़ तो चलिए हम देख पे आप इसको कैसे बनाते हैं इससे पहले मैं आपको कहना चाहँँगी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे तो सी मोर आमेजिंग रेसिपीज मिट्चे डाल दिया है और अद्रका टुकरा डाल दिया है इस अब को दो के मैंने इसमें डाल दिया है अब हम इसको पीस लेंगे अब इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला देंगे अभी एच्छे से पीसा नहीं है खड़ा है और हमें इसको थोड़ा पतला भी बनाना है तो हम इ अब आप यह देख सकते हैं हमारा जीरा भून गया है तब तक हम क्या करेंगे इसको अलका ठंडा होने देंगे यह मैंने आलू ले लिए है यह मेरे उबली आलू है इसे मैं छील लूंगी जब यह सारे शिल जाते हैं फिर मैं आपको दिखाती है मैंने अलो के लिए सबसे अच्छी होगा वो आलो होते हैं जो चोटे अलो होते हैं ने बेबी पोटैटोस वो सबसे बढ़िया होते हैं उसे बबाले ज़िए सबसे पहले धन्या पाउड़ डाल दिए एक चामद धन्या पाउड़ डाल दियेंगे आमचुर पाउड़ डाल देंगे स्वाद अनुसरा अन्नमक और साथ ही साथ हमने ये जीरा बून के रखा था हो डाल देंगे ये जीरे को डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवाद इसमें बढ़ जाता है। इसलिए मैंने इसमें डाला है। आप भी डालके देखेगा। आपको भी ये जरूर अच्छा दा देना। और साथ ही साथ मैं इसमें काली मेर्स डाल रही हूँ। अगर जो लोग ध्रत में ठालेते हैं रालमिच तो लालमिच भी डाल सकते हैं। कर दा दो, मौरा भी डालमिच भी डाल्यकीश भी कन ने रही यूँ। अगे लिए धर साथ रा इंगिविएं, कोले मैंने हिपर कहाँछे, लालेडैे हूं। अब हम क्या करेंगे यह जो पीस मैंने पीस के रखा है वो डाल दूँगी के रखा है बड़ी दो आगा है वो बड़ा सकता हुई जब हुई जपेंगे के रखा है क्या प्रू़ँ प्रूब दूब को प्रूब सावा cरजब टोब भाओा है अब देख सकते हैं मैंने सब को अच्छे से मिला लिया है अब मैं इसमें निम्बू मिला दे रही हूं खटा करने के लिए निम्बू इसमें बहुत ही अच्छा काम करता है आप डाल के देखेगा कुछ हिमली का पानी मिला देते हैं बर मुझे निम्बू सबसे जादा अच्छा लगता है डालना तो मैं इसमें निम्बू डाल देगे अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अच्छा कर देख सकते हैं रेडी टू इट होगे हैं अब इसको खा सकते हैं यह बहुत ही मसाले तार और खटे वाले धनिया आलू है तो आप इसे बनाईएगा अपने गर में प्राइग कीजेगा और मुझे तामर्टे पताईगा कैसे लगी तो आप इसे बनाईगा प्र और आपको अगर ये विडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मैं चानल को सब्सक्राइब करेजिएगा प्रेज अ बेल आइकन और इस लाइक न वीडियो और थाइंक यू पर वाचिन